नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो पिछले वीडियो में हमने बात किया था राज्यसभा पे, तो आज हम बात करेंगे अपने नए टॉपिक यानी कि Lok Sabha के बारे में और देखेंगे क्या होता है Lok Sabha. तो आइए एक बार देखते हैं। तो Lok Sabha जो है हमारा लोअर हाउस के नाम से भी जाना जाता है और पीपल ऑफ हाउस के नाम से भी जाना जाता है, यानी निचला सदन और लोगों का सदन दोनों के नाम से जाना जाता है। ठीक, उसके बाद Lok Sabha को देश के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हितों को मजबूत करने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए विधेयकों और कानूनों और सुधार को पारित करना होता है। यानी कि यूनियन टेरिटरीज और स्टेट के लिए नियम कानून पारित करने का काम भी Lok Sabha का ही होता है। उसके बाद हमारा फर्स्ट Lok Sabha कब कॉन्स्टिट्यूट हुआ था, यानी Lok Sabha पहली बार जो है कब कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो वो किया गया था 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। ठीक, पहली बार कब? 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। मैक्सिमम स्ट्रेंथ Lok Sabha की कितनी होती है? मैक्सिमम स्ट्रेंथ होती है Lok Sabha की 550, 550। आपको एक बात बता देते हैं कि करंट स्ट्रेंथ जो है वो 543 है। कितनी है? 543। पहले कितनी थी? 545। पहले कितनी थी? 545। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 104 के तहत ये 545 से 543 कर गया, यानी जो दो एंग्लो इंडियन, क्या एंग्लो इंडियन का जो कॉन्सेप्ट था उसको हटा दिया गया। किसके तहत हटा दिया गया? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 104 के तहत 545 को हटा के एंग्लो इंडियन का कॉन्सेप्ट हटा दिया गया। ठीक, तो अब जो आपका करंट सीट है वो 543 है। उसके बाद जो टेन्योर होता है Lok Sabha का वो 5 साल का होता है। कितने साल का होता है? 5 साल का। 5 साल के बाद आपका Lok Sabha भंग हो जाता है, फिर इलेक्शन के बाद दोबारा से Lok Sabha कॉन्स्टिट्यूट की जाती है। उसके बाद क्या है कि that after every 5 year the Lok Sabha is dissolve. हर 5 साल बाद Lok Sabha जो है आपका डिसॉल्व हो जाएगा। एक बात और, डिसॉल्व तो हो जाएगा, Lok Sabha का जो टेन्योर है वो 5 इयर्स का है और 5 साल के बाद बढ़ाया भी जा सकता है। वो कब बढ़ाया जा सक-, जा सकता है? जब प्रेसिडेंट के द्वारा इमरजेंसी लगाई जाए, तो ऐसे कंडीशन में Lok Sabha का टेन्योर जो है 5 साल से आगे बढ़ाया जा सकता है। ठीक, उसके बाद वरना आमतौर पे हर 5 साल में Lok Sabha का जो है कार्यकाल खत्म हो जाता है। उसके बाद है फ-, आ, फर्स्ट पहली बार Lok Sabha कब भंग हुई थी? तो पहली बार Lok Sabha भंग हुई थी 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को, यानी जब आपका पहली बार सरकार बना था तो उसके बाद पहला जब सर, सरकार ने अपना कार्यकाल पूरा कर लिया तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को Lok Sabha पहली बार क्या हुई थी? डिसॉल्व हुई थी। उसके बाद है Lok Sabha स्पीकर जो है वो कौन होता है? Head of the house. Lok Sabha speaker head of the house होता है। फिर उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट, तो मिनिमम एज जो होती है Lok Sabha की वो कितनी होती है? 25 वर्ष। अगर आप 25 वर्ष के हैं तो आप Lok Sabha के लिए एलिजिबल हैं, यानी आपकी आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। उसके बाद है Lok Sabha मेंबर किसके द्वारा चुने जाते हैं? तो Lok Sabha मेंबर जो है डायरेक्ट हम आम जनता के द्वारा चुने जाते हैं। जो इलेक्शन होता है, जो अभी हाल में इलेक्शन हुआ, सब लोगों ने वोट डाला होगा, तो किसके द्वारा चुने गए थे? आम नागरिक के द्वारा, ठीक। उसके बाद है लीडर कौन होता है Lok Sabha का? तो Lok Sabha का लीडर होता है प्राइम मिनिस्टर। कौन होता है प्राइम मिनिस्टर? और प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर कौन है? श्री नरेंद्र मोदी, 2014 से लेकर और आज के दिन तक वही हैं। उसके बाद जो है सेशन, Lok Sabha की कितनी सेशन होती हैं? तो Lok Sabha की टोटल 3 सेशन होती हैं, लेकिन हर साल कम से कम 2 सेशन होना अनिवार्य है। टोटल 3, लेकिन हर साल 2 सेशन होना अनिवार्य है। वो 3 सेशन कौन सा है? फर्स्ट सेशन बजट सेशन कहलाता है, सेकंड सेशन मानसून सेशन कहलाता है और थर्ड सेशन विंटर सेशन कहलाता है। बजट सेशन मई, फरवरी टू मई होता है, मानसून सेशन टू सितंबर होता है और विंटर सेशन नवंबर टू मिड दिसंबर होता है, ठीक। उसके बाद होता है आपका the first session of Lok Sabha. पहली बार Lok Sabha की बैठक कब हुई? 13 मई उन्नीस सौ बावन। कब पहला सेशन कब हुआ? 13 मई उन्नीस सौ बावन। उसके बाद जो प्रेसिडेंट है वो Lok Sabha को डिसॉल्व कर सकता है, यानी भंग कर सकता है, रोक सकता है। कब रोक सकता है, कब भंग कर सकता है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस के बाद। अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने हामी भर दी कि Lok Sabha को भंग कर दिया जाए तो प्रेसिडेंट उसको भंग कर सकता है। उसके बाद Lok Sabha स्पीकर, जो Lok Sabha स्पीकर होता है वो Lok Sabha और राज्यसभा दोनों की अध्यक्षता एक साथ करता है। दोनों को एक साथ अगर बुलाने का भी काम किया जाए कि भाई Lok Sabha और राज्यसभा को एक साथ कौन बुला सकता है, प्रेसिडेंट है ना, प्रेसिडेंट वो जॉइंट सेशन बुलाता है Lok Sabha राज्यसभा का। Lok Sabha और राज्यसभा दोनों का जॉइंट सेशन कौन बुलाता है? प्रेसिडेंट। और उसकी अध्यक्षता कौन करता है? Lok Sabha स्पीकर। बुलाएगा प्रेसिडेंट, अध्यक्षता करेगा स्पीकर, ठीक है। उसके बाद नॉन कॉन्फिडेंस मोशन, यानी नॉन कॉन्फिडेंस मोशन जो है Lok Sabha में वो केवल Lok Sabha के अंदर ही होता है। नॉन कॉन्फिडेंस मोशन के तहत अगर विपक्षी को सरकार से कोई दिक्कत है तो सरकार को हटाने के लिए नॉन कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है और उसमें कम से कम 50 सदस्यों की सहमति होनी चाहिए, ठीक। नॉन कॉन्फिडेंस मोशन को लाने के लिए 50 सदस्यों की सहमति। और जो क्योरम होता है यानी अटेंडेंस होता है वो Lok Sabha का, वो वन बाई टेन जैसा कि राज्यसभा में था, यानी टोटल जितने भी मेंबर होंगे Lok Sabha के उसके एक बाई दस मेंबर प्रेजेंट होने चाहिए, तभी Lok Sabha चल पाएगी, अन्यथा नहीं चलेगी, ठीक। उसके बाद है आपका Lok Sabha के मेंबर किसको अपना रेजिग्नेशन, यानी जब वो रिजाइन देना चाहते हैं, Lok Sabha छोड़ना चाहते हैं, तो किसको रेजिग्नेशन देंगे? तो वो देंगे Lok Sabha स्पीकर को। किसको देंगे? Lok Sabha स्पीकर को। और लगातार 60 दिन एब्सेंट होने के बाद अगर कोई Lok Sabha मेंबर लगातार 60 दिन एब्सेंट होता है तो उसका मेंबरशिप Lok Sabha से कैंसिल कर दिया जाता है।
ठीक। और सबसे ज्यादा हाईएस्ट सीट यानी रिप्रेजेंटेटिव Lok Sabha में किसके हैं, तो उत्तर प्रदेश के सबसे ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव है, 80 Lok Sabha सीट है उत्तर प्रदेश की। यानी सबसे ज्यादा क्या कहते हैं Lok Sabha में मेंबर किसके उपस्थित है, रिप्रेजेंटेटिव किसके उपस्थित है, उत्तर प्रदेश के। तो ये जो हमारी जानकारी थी Lok Sabha के बारे में, यहाँ हमारा वीडियो हो जाएगा कंप्लीट। और ज़्यादा इसके पीडीएफ के लिए हमारे फीड सेक्शन में आप देखें। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।